हेलो दोस्तों, इस विडियो सत्र में आपका स्वागत है। इस सत्र में हम जिस विशे को कवर करने जा रहे हैं, वो है उपचयन एवं अपचयन अभिक्रियाएं। Oxidation and Reduction Reactions दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अभिक्रियाओं के कई प्रकार हैं। उपचयन एवं अपचयन अभिक्रियाओं के प्रकार हैं, जिनका हम अध्ययन करने वाले हैं। हम उन अभिक्रियाओं के बारे में भी अध्ययन करेंगे, जिनमें उपचयन एवं अपचयन एक साथ होते हैं। आए पहले उप्चयन अभिक्रिया, Oxidation reaction क्या है इसके विशे में जानते हैं उप्चयन का सीधा सीधा अर्थ ये है कि Oxygen की वृध्धी या Hydrogen का रास Gain of Oxygen और Loss of Hydrogen तो हम उप्चयन अभिक्रिया को कैसे परिभाषित करते हैं ऐसी अभिक्रिया जिसमें किसी पदार्थ में ओक्सिजन की वृद्धी या हाइड्रोजन का रास होता है उपचयन अभिक्रिया ओक्सिडेशन रियाक्शन कहलाती है आए इसे हम अधिक विस्तार में एक क्रिया कल्प के द्वारा समझें एक चाइना डिश में एक ग्राम कॉपर चूर्ण लेकर उसे गर्म करें आप क्या देखते हैं? कॉपर चूर्ण की सतह पर कॉपर ओक्साइड की काली परत चड़ जाती है लेकिन ये काला पदार्थ क्यों बना? ये कॉपर ओक्साइड बनने के कारण होता है कॉपर ओक्साइड कॉपर में ओक्सिजन की योग से बना है अभिक्रिया के समय कॉपर में ओक्सिजन की व्रिद्धी हुई है इसलिए हम कह सकते हैं कि इस अभिक्रिया में कॉपर का उप्चयन ओक्सिडेशन हुआ है और इसलिए ये अभिक्रिया एक उपचेयन अभिक्रिया ओक्सिडेशन रियाक्शन है अब हम इस गर्म पदार्थ कॉपर ओक्साइड सी यू ओ के उपर हाइडरोजिन गैस प्रवाहित करेंगे आप क्या देखते हैं? आप पाएंगे कि काले रंग की सतह बूरे रंग की हो गई है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस थिती में विपरीत अभिक्रिया संपन्न होती है तथा कॉपर प्राप्त होता है यहां कॉपर ओक्साइड में से ओक्सिजन का ख्रास हुआ है या दूसरे शब्दों में कॉपर ओक्साइड का अप्चयन, रिडक्शन हुआ है ऐसी अभिक्रियाएं जिन में किसी पदार्ट से ओक्सिजन का ख्रास होता है अप्चयन अभिक्रियाएं रिडक्शन रियाक्शन कहलाती है यदि हम इस अभिक्रिया को घौर से देखे तो पाएंगे कि इस अभिक्रिया में कॉपर ओक्साइड से ओक्सिजन का ख्रास हो रहा है इसलिए ये अप्चयत हुआ है और हाइडरोजन में ओक्सिजन की व्रिद्धी हो रही है इसलिए ये उप्चयत हुआ है ऐसी किसी भी अभिक्रिया जिसमें एक अभिकारक उपचयत तथा दूसरा अभिकारक अपचयत होता है उपचयन अपचयन, Oxidation Reduction अथवा Redox अभिक्रियाएं, Redox Reaction कहलाती है आईए अब हम अपचयन अभिक्रियाओं के बारे में जाने जब भी किसी अभिक्रिया में किसी पदार्थ में Hydrogen की व्रिद्धी या Oxygen का हरास होता है ऐसी अभिक्रियाएं, अपचयन अभिक्रियाएं, Reduction Reaction कहलाती है आईए अब अपचयन और उपचयन को हम दो उदाहरणों के द्वारा और विस्तार से समझें इस पहली अभिक्रिया में सोडियम में Hydrogen की व्रिद्धी हुई है इसलिए ये अपचयन का उदाहरण है दूसरे उदाहरण में Copper Oxide में Oxygen का रास हुआ है अर्थात अपचयन तथा Hydrogen में Oxygen की व्रिद्धी हुई है अर्थात उपचयन हो रहा है आईए ऐसी अभिक्रियाओं के बारे में जाने जिनमें उपचयन और अपचयन दोनों देखने को मिलते हैं क्योंकि जैसा हमने उदाहरण दो में देखा Copper Oxide से Oxygen का रास अर्थात अपचयन और Hydrogen में Oxygen की व्रिद्धी अर्थात उपचयन हो रहा है इस तरह एक ही अभिक्रिया में उपचयन और अपचयन हो रहे है तो दोस्तों उपचयन अपचयन अभिक्रिया या Redox अभिक्रिया का क्या मतलब है? एक रासाइनेक अभिक्रिया जिसमें उपचयन और अपचयन एक साथ होते हैं उसे Redox अभिक्रिया, Redox Reaction कहा जाता है। तो दोस्तों, इस विडियो में हमने उपचयन, Oxidation, अपचयन, Reduction तथा Redox अभिक्रियाओं, Redox Reactions का अध्ययन किया। दोस्तों, है ना ये रोचक अभिक्रिया है? कुछ अन्य उदाहरण भी देखते हैं। पहले उदाहरण एक में, Zinc Oxide से Oxygen का अपचयन, और Carbon में Oxygen का उपचयन हो रहा है। इसलिए ये Redox अभिक्रिया है। दूसरे उदाहरण में, MnO2 से Oxygen का अपचयन, तथा HCl में, HCl का उपचयन हो रहा है। इसलिए ये भी Redox अभिक्रिया है। तीसरे उदाहरण में, Magnesium Ribbon का चमकदार ज्वाला के साथ, Oxygen में देहन होने पर श्वेत पदार्त, Magnesium Oxide का निर्मान हो रहा है। इस अभिक्रिया में, Magnesium का उपचयन हो रहा है या अपचयन? जी हाँ, क्योंकि Magnesium में Oxygen की व्रिद्धी हो रही है। इसलिए हम कह सकते हैं कि Magnesium का उपचयन हुआ है।